देखो बच्चा लोग, अब हम लोग पढ़ेंगे माउथ पार्ट्स के बारे में।
सर ओसेलस वाला पढ़ा दीजिए ना थोड़ा।
तो कौन सा? कौन सा कौन सा जोहरा?
ओ सेलुलस जो है।
ओसिलस। ओसिलस या ओसिलर स्पॉट। cockroach के हेड में कंपाउंड आई के बगल में एक स्पॉट होता है विच रिप्रेजेंट simple आई, जो कि simple आई का रिप्रेजेंटेशन है। बस इतना ही से तो जानना है, इसमें क्या क्या दिक्कत एग्जैक्टली क्या दिक्कत है ये बताओ। ऑसिलर स्पॉट क्या होता है, डायग्राम में समझना है तो तुम्हारे स्क्रीन पे ये डायग्राम है ऑसिलस का। कंपाउंड आई के बगल में एक स्पॉट, एक निशान, एक दाग है जो कि कंपाउंड आई के बदले है। कभी वहाँ कंपाउंड आई हुआ करता था, ऐसा कुछ समझ सकते हो, कभी यानी उसके पूर्वज में, sorry simple eye, compound eye तो है ही, ठीक है,
Okay sir.
Okay done. अब हम लोग पढ़ेंगे माउथ पार्ट्स के बारे में। cockroach का जो माउथ है, देखो किसी भी ऑर्गेनिज्म का माउथ किस चीज के लिए बना है उसको से हम डिसाइड करते हैं माउथ टाइप। जैसे cockroach का जो माउथ टाइप है वो है बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप, खाना को चबाना और काटने के लिए उसका माउथ मॉडिफाइड है। The mouth part of cockroach is modified for biting and chewing, खाना को काटने और चबाने के लिए।
सर
बोलो,
ये cockroach क्या खाता है?
ऑमनीवोर है, वेज नॉन वेज दोनों खाता है
हाँ। ओ।
ना। अगर हम माउथ पार्ट का बात करें क्या क्या होता है, तो बहुत सारा चीज होता है। सबसे पहले लैब्रम, लैब्रम एक होता है जो कि अपर लिप के बदले में होता है। देखो cockroach का माउथ दिखाते हैं, ये रहा cockroach का माउथ पार्ट, ये है उसका लैब्रम, देख रहे हो यहाँ पे होगा लैब, लैबियम है, लैब्रम ये रहा, ये अपर लिप है, <clears throat> ठीक है, अपर लिप ये इसके बदले, ठीक है। उसके बाद दो मैंडिबल होता है दांत की तरह, इधर दो मैंडिबल, एक लैब्रम अपर लिप, एक होता है लैबियम लोअर लिप, लैबियम आगे बताऊँगा, मैंडिबल दो दांत की तरह। अब ये मैंडिबल में दो पार्ट होता है, मैंडिबल में दो रीजन होता है। देखो
भैया मैंडिबल कितना होता है?
मैंडिबल दो, देखो देख रहे हो,
सर कोई और इमेज दिखाइए ना, इसमें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा मेरे को।
ये माउथ अपर लिप, ठीक है, ये है अपर लिप लैब्रम, ये लोअर लिप, इसको बोलेंगे लैबियम, आता हूँ। बीच में हाइपोफैरिंक्स दिख रहा है, ये टंग होता है, upper lip lower lip tongue.
समझे? अपर लिप, हाइपोफैरिंक्स, ठीक है।
टंग क्या होता है?
साइड में, साइड में होता है दो टिथ, टिथ लाइक स्ट्रक्चर, साइड में, साइड में दो टिथ लाइक स्ट्रक्चर, उसको बोलते हैं मैंडिबल। इस मैंडिबल में दो रीजन है, देखो ये एक ये रीजन है, इसको बोलते हैं ग्राइंडिंग रीजन, ये खाना चबाने के काम आता है। उसके नीचे होता है इनसाइजिंग रीजन, ये खाना को काटने के काम आता है। ग्राइंडिंग रीजन खाना चबाने में हेल्प करता है, इनसाइजिंग रीजन खाना काटने में रोल प्ले कर रहा होता है, ठीक है। Labrum upper lip, labium lower lip, hypopharynx tongue, और दो साइड में होगा mandible which helps, which is teeth like and has two region, grinding region खाना चबाने के काम आएगा, इनसाइजिंग रीजन खाना को काटने के काम आएगा। देख लीजिए माउथ पार्ट में सबसे पहले पढ़े लैब्रम एक होता है, अपर लिप, मैंडिबल दो होता है, टिथ लाइक होता है, इसमें दो region, grinding region, incising region. Grinding region helps in chewing, incising region helps in cutting. यहां तक में कोई दिक्कत तो बताइए।
सर cockroach के टंग को क्या बोलते हैं?
हाइपोफैरिंक्स जस्ट पढ़ने वाला है, यहां तक ठीक है, ये बताओ ना पहले,
यस सर, यहाँ तक ठीक है।
यहां तक ठीक है। लेट्स मूव फॉरवर्ड। ये देखो नेक्स्ट इज मैक्सिला, ये फूड को पकड़ने में रोल प्ले करता है। देखो हम लोग मैंडिबल पढ़े, हम लोग लैब्रम पढ़े, हाइपोफैरिंक्स पढ़े, लैबियम पढ़े, अब है मैक्सिला। खाना को काटने के लिए खाना को पकड़ना पड़ेगा, मुंह तक लाना पड़ेगा, तो खाना को पकड़ने का काम cockroach के केस में करता है maxilla. Maxilla helps in holding of food, number दो होता है। लैबियम लोअर लिप होता है, एक होता है। हाइपोफैरिंक्स एक होता है, टंग की तरह एक्ट करता है। अब बताइए cockroach के मुंह में पांच part, labrum upper lip, labium lower lip, hypopharynx जीभ, मैंडिबल दांत, दांत में दो रीजन, चबाने वाला ग्राइंडिंग रीजन और काटने वाला इंसाइजिंग रीजन। साथ में बचा मैक्सिला जो यहीं पे होगा इसी तरफ, जो खाना को पकड़ने में रोल प्ले करता है। यहां तक में कोई दिक्कत तो बताइए।
सर तो उसको एक तरह से हाथ भी तो बोल सकते
हाँ बिल्कुल हाथ की तरह, ठीक है, बताइए कोई दिक्कत तो।
सर स्लाइड थोड़ा सा ऊपर कीजिए तो।
एक सेकेंड, सब लोग उस दिन की तरह थोड़ा थोड़ा नोट्स लिख रहे हो ना, फिर मंगवाएंगे। पांच मिनट बाद क्लास ओवर होगा और मांगेंगे हम,
हाँ हाँ एकदम एकदम।
Yes, sir.
ठीक। चलिए
ये पाँच मिनट बाद खत्म उसके बाद
क्या?
पाँच मिनट के बाद क्लास खत्म।
हाँ क्लास ओवर कर देंगे, ज्यादा हेक्टिक होगा फिर समझ में नहीं आएगा। चलिए अब हम बात करते हैं थॉरेक्स का। थॉरेक्स में तीन सेगमेंट होता है। थॉरेक्स में तीन, थॉरेक्स यानी नेक, नेक में तीन सेगमेंट, प्रोथोरेक्स, मेसोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स। सबसे ऊपर प्रो, मेजो और मेटा। प्रोथोरेक्स सबसे ऊपर, मेसोथोरेक्स बीच में, मेटाथोरेक्स नीचे। प्रोथोरेक्स सबसे ऊपर, मेसोथोरेक्स बीच में और मेटाथोरेक्स सबसे नीचे। ठीक है, इन तीनों थोरेक्स के सेगमेंट में एक एक पेयर ऑफ वॉकिंग लेग होता है, यानी दो पैर होगा प्रोथोरेक्स में, बोलेंगे प्रोथोरेसिक लेग। देखना ये देखो, ये है प्रोथोरेक्स, देखो इसमें एक पैर इधर और एक पैर इधर, प्रोथोरेसिक लेग, प्रोथोरेक्स में एक लेग। उसी तरह मेसोथोरेक्स में भी एक लेग, देखो ये है मेसोथोरेक्स, एक पैर, दूसरा पैर इधर छुपा हुआ है ये वाला। फिर मेटाथोरेक्स में भी एक पेयर ऑफ पैर, देखो मेटाथोरेसिक लेग ये वाला और ये वाला। बात समझ लो, थोरेक्स के तीनों सेगमेंट में one one pair of legs होता है हर सेगमेंट में। ठीक है, all the segments of thorax bear a pair of walking legs. Prothorax में भी मिलेगा, मेसोथोरेक्स में भी मिलेगा और मेटाथोरेक्स में भी मिलेगा। ठीक है, अब सुनना, मेसोथोरेक्स में एक पेयर ऑफ विंग्स भी होता है, विंग्स यानी पंख। क्यों? तो ये पंख उड़ने के काम में नहीं आ रहा होता, एक पेयर ऑफ विंग होता है जो कि थिक होता है, लेदरी होता है, इसको बोलते हैं फोर विंग। दो पेयर ऑफ विंग होता है cockroach में, दो पेयर यानी टोटल चार, मेसोथोरेक्स में और मेटाथोरेक्स में। एक मेसोथोरेक्स में होगा जो कि थिक होगा, लेदरी होगा, जिसको बोलेंगे फोर विंग, ऊपर वाला पंख, जिसका और भी नाम है, we call it as elytra, we call it as tegmina, elytra, tegmina और फोर विंग, ये नाम दिया गया। So the wings of cockroach are named as elytra, tegmina और फोर विंग्स।
वो सब नाम क्यों दिया गया है?
बस यूँ ही नाम है, नाम का क्यों का क्या जवाब दूँ।
ठीक है? तो they are thick leathery fore wings और इलाइट्रा और टेगमिना, ये नाम है इनका। आगे सुनना। अब मेटाथोरेक्स में भी एक विंग होता है, क्या कैसा होता है ये तो जब वहाँ पहुँचेंगे तो जानेंगे विंग्स के केस में। यहाँ तक में कोई दिक्कत है तो बताइए।
भैया वो नाम क्या बोले टैगमिना और
टेगमिना और elytra E L Y T R A Afreen कोई दिक्कत भी है?
दिक्कत।
हाँ कोई दिक्कत?
सर ये विंग वाला पार्ट एक बार बता
भैया तो ये दोनों एक ही विंग्स का नाम है जो
एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको। आफरीन क्या बोल रही थी बच्ची, कोई दिक्कत है?
कोई दिक्कत नहीं।
ठीक, हाँ अब बोलो आकाश क्या कह रहे थे?
भैया जो इलाइट्रा और टेगमेना जो नाम बताया वो वन ही पेयर विंग्स का नाम है दोनों।
हाँ फोर विंग्स को ही बोलते हैं, देखो लिखा भी है।
सर।
आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं सोनाली। फोर विंग और इलिट्रा और टेगमिना। हाँ सोनाली बोलो।
सर ये अ, जो विंग वाला पार्ट है ना मेसोथोरेक्स में वो एक बार रिपीट कर।
मेसोथोरेक्स में यानी
विंग वाला जो बताया ना सर नहीं वो आया।
कह रहे हैं cockroach में थोरेक्स के तीन सेगमेंट में से दो सेगमेंट में विंग होता है, वन वन पेयर। पहला विंग मेसोथोरेक्स में मिलता है, जो कि चूँकि ये पहला इसको बोलते हैं फोर विंग। ये थिक होता है, मोटा, लेदरी होता है, यानी थोड़ा सा डार्क कलर्ड होगा। और इस फोर विंग का और भी नाम है इलिट्रा या टेगमिना। यहाँ एक खास बात ध्यान रखिएगा, ये इलिट्रा ये टेगमिना उड़ने में रोल प्ले नहीं करता। दिस इलिट्रा और tegmina do not helps in flight of cockroach. तो ये ट्रू विंग नहीं है, ये उड़ने में मदद नहीं करता।
वहाँ पे पॉइंट लिख दीजिए ना।
क्या
यही कि ये उड़ने में हेल्प नहीं करता।
बता, अगला वाला में मिल जाएगा। देखो मेसोथोरेक्स के बाद तीसरा है मेटाथोरेक्स। ये मेटाथोरेक्स में भी वन पेयर ऑफ विंग है जिसको हाइंड विंग बोलेंगे। मेसोथोरेक्स चूँकि पहले था तो उसमें जो पंख था वो ऊपर वाला था, इसलिए उसको बोले फोर विंग। मेटाथोरेक्स चूँकि बाद में है तो इसमें जो विंग है वो बाद वाला है, इसको बोलेंगे हाइंड विंग। ये हाइंड विंग ट्रांसपेरेंट होता है, मेम्ब्रेनस होता है, एंड ओनली, अब ठीक हो गया ना, only hind wing is used for flying. सिर्फ और सिर्फ पीछे वाला पंख ही उड़ने में रोल प्ले करता है। अब बताइए यहाँ तक में कोई दिक्कत है तो। Only hind wing is used for flying, only hind wing is used for flying.
एक बार और समझा दीजिए ना।
चलो ठीक है। यहाँ तक में कोई दिक्कत तो नहीं है। इसको दोबारा भी बस बताना और तो कोई दिक्कत नहीं।
बोले सर।
ये देखो। <clears throat> ये है प्रोनोटम या प्रोथोरेक्स, ये है मेजोथोरेक्स, ये है मेटाथोरेक्स। इसमें कोई पंख नहीं होता प्रोथोरेक्स में। मेजोथोरेक्स में एक वन पेयर ऑफ़ पंख है, देखो ये वाला। देख रहे हो? ये इस, चूँकि ये ऊपर वाला पंख है, इसलिए इसको बोलते हैं फोर विंग। इसको बोलते हैं फोर विंग। ये थिक होता है, लेदरी होता है, मोटा होता है और लेदरी, थोड़ा सा डार्क कलर दिख भी रहा है। इसका उड़ने में कोई रोल नहीं होता। अब देखो, ये है पीछे वाला, बाद वाला पंख, जो मेटाथोरेक्स में होता है। इसको बोलते हैं ट्रू विंग्स, ये उड़ने में मदद करता है। ठीक है, ये उड़ने में मदद करता है। वो ट्रांसपेरेंट होता है, मेम्ब्रेनस होता है, उड़ने में मदद करता है। अब बताइए, कोई दिक्कत? डायग्राम देख के बताइए, कोई दिक्कत समझने में? बोलो। कोई भी दिक्कत बच्चा लोग?
अच्छा भैया हैंड विंग बिहाइंड रहता है ना?
हाइंड विंग, हाँ पीछे वाला। कोई दिक्कत है तो बताइए। Anything that you need to ask again?
No sir कोई दिक्कत नहीं है।
बाकी लोग?
सर एक मिनट मेटाथोरेक्स वाला समझा दीजिएगा सर।
बिल्कुल। मेटाथोरेक्स चूँकि बाद में है तो इसमें जो पंख मिलता है इसको बोलते हैं ट्रू विंग। ये उड़ने में मदद करता है, ये ट्रांसपेरेंट होता है और मेम्ब्रेनस होता है, बहुत सारे मेम्ब्रेन से मिलके बना होता है। अब बताओ जोहरा, अभी भी दिक्कत है?
नो सर, ये ट्रू विंग्स आप बोल रहे हैं क्या?
हाँ true wings, T R U E, true. और कोई बताओ, कोई दिक्कत है तो?
ओके सर।
इसमें से नहीं है भैया।
ठीक है, अमन, अमन।
Yes sir.